दोस्तों मेरे पास एक Ceiling fan है जो कि चलता तो है लेकिन बहुत जोर आवाज़ करता है, खड़ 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 आवाज़ होता है। देख लीजिए, है साउंड होता है, खट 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 साउंड हो रहा है। बिना बेरिंग चेंज किए मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके आपको दिखाऊंगा दोस्तों, देख लीजिए। पहले उसका कनेक्शन मैं खोल लेता हूँ। पहले देख लीजिए कौन सा वायर कहाँ लगा हुआ है, ध्यान से देख लीजिए, वहीं पर फिर लगाना है, समझिए। ये लाल वाला वायर ऊपर में लगा हुआ है, पीला दोनों पीला वाला वायर नीचे में लगा हुए हुआ है और काला वाला दोनों बीच में लगा हुआ है। इतना जान लीजिए और इसी तरह ऐसा करके लगाएंगे। मैं उसको खोल लेता हूँ। अब ये वायर को यहाँ से ऊपर निकालना पड़ेगा अभी, समझिए। पहले ये स्क्रू खोल लेंगे, फिर ये एक एक करके इस सारे वायर को ऊपर से निकालना पड़ेगा। अभी ये सारे वायर मैं ऊपर से निकाल दिया हूँ इसका अंदर से। अब उसको खोलेंगे। देखिए दोस्तों, ये जो आवाज़ आ रही है इसमें बिना बेरिंग चेंज करते हुए मैं ये आवाज़ बंद करके दिखाऊंगा। हमेशा बेरिंग खराब नहीं होता। देखिए क्या प्रॉब्लम है इसमें, मैं आपको दिखाता हूँ। इसके बीच में से यहाँ टेस्टर या स्क्रूड्राइवर से इसे दबा के खोलना है। देखिए ये बेरिंग ठीक है, लेकिन ये वाला ख़राब हो गया है, शाफ्ट घिस गया है। देखिए ये शाफ्ट ये घिस गया है, इसी के वजह से देखिए इस साइड में भी है लग रहा है, रोटर लग रहा है, ये खुल गया, ये भी घिस गया है, इसको टांका लगाना पड़ेगा। मतलब कोई देख लीजिए यहाँ ये पांच करने से हो जाएगा। देखिए हम पंचिंग कर दिया हूँ मैं ये चार तरफ, और इस तरफ का भी ये भी लूज हो रहा है यहाँ से बेरिंग में, इसको भी पंचिंग कर देंगे। यहाँ भी टांका लगा दिया मैंने। अब देखते हैं, अब फिटिंग करेंगे। बहुत जाम हो रहा है, यहाँ दबा के मैंने बैठा दिया उसको। अब ये रिंग को मैंने लगाऊंगा।
रिंग जिस तरह निकाला है उसी तरह लगाएंगे। ये रिंग बराबर होना चाहिए, अभी बराबर भी है, ठीक है। अब दोस्तों उसका स्प्रिंग लगा दीजिए। फिर ये जो होल है वही होल को ये होल सेटिंग करके लगाना पड़ेगा। अब ये तीनों स्क्रू <clears throat> अच्छी तरह से टाइट कर दीजिए, जैसे पहले जैसे खुला था वहीं पर टाइट कर दीजिए। देखिए दोस्तों बिल्कुल साउंड नहीं है अभी। अभी कनेक्शन करेंगे, ये रिंग पहले दे देंगे, इसके बाद ये ये नोट खुला था इधर, अब जैसे ये वायर यहाँ से फिर निकालना पड़ेगा, इधर से एक वायर निकल गया। और देखिए मैं तीनों वायर को उसी होल से निकाल दिया हूँ। अब ये कैपेसिटर लगाएंगे। कैपेसिटर कहाँ लगाना है, ये जो होल है ये होल में ये जो स्क्रू टाइट कर देंगे, ऐसा हो गया। अब कनेक्शन करेंगे, जैसे जिस तरह पहले था उसी तरह लगाएंगे। ये रेड वाला वायर पहले था ऊपर में था, मैं ऊपर में लगा देंगे उसको।
हो गया। अब दो येलो वाला एक साथ में था, नीचे दो येलो को पीला वाला वायर को जॉइंट कर दिया और नीचे लगा देंगे। आपका फैन में दूसरा कलर का वायर हो सकता है दोस्तों। हो गया। और ये काला वाला दो वायर को एक साथ जॉइंट करके बीच में लगा देंगे। बीच में था, इसी बहुत आसानी से हो गया दोस्तों। फिर अभी मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। अभी करंट दिया जाएगा ऊपर वाला और नीचे वाले में। दो वायर आता है, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव। दोनों वायर कहीं ऊपर एक वायर लगा दीजिए और नीचे में एक वायर लगा दीजिए, हो जाएगा। कौन सा भी वायर ऊपर नीचे होने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखेंगे, ये देखिए कितना अच्छा चल रहा है और खटर खटर कोई साउंड नहीं है इस सीरीज बोर्ड से। फिर डायरेक्ट दो सौ तीस वोल्ट में लगा के देखते हैं। देखिए, ठीक है दोस्तों, आपने देखा बिना पैसा खर्चे किए वो साउंड को कैसे हम ठीक कर सकते हैं। अब वे अपना फैन अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम आने से आप घर में बैठकर एक स्क्रू ड्राइवर के मदद से आप कर सकते हैं उसको। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दीजिए दोस्तों, और इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। ठीक है, ठीक है दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, भारत माता की जय।